So hello and welcome back to channel. आज हम बात करने वाले हैं SCORPIO N के टॉप वेरिएंट के बारे में, जो कि Z8L है। और सोने पे सुहागा ये है कि ये इसका फोर बाई फोर वेरिएंट है और ये मैनुअल में है। तो मतलब हर चीज़ जो आपको चाहिए एक गाड़ी में, उस ये गाड़ी होने वाली है। इस वीडियो में इस गाड़ी के बारे में पूरी बात करेंगे, क्या क्या चीज़ आपको इस गाड़ी में मिलता है। अब बहुत ज़्यादा फीचर्स मैंने कवर नहीं किया है इस वीडियो में, तो फीचर्स का वीडियो आपका स्कॉर्पियो का पड़ा हुआ चैनल पे आप देख लेना। और पहली बार है चैनल सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। और इस गाड़ी के बारे में वीडियो एंड होते होते आपको एक चीज़ मालूम ज़रूर पड़ जाएगी, इसकी पूरी गारंटी मैं देता हूँ आपको। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। तो फ्रंट प्रोफाइल में बीच में आपको इसमें बटरफ्लाई महिंद्रा लोगो आ जाता है, आपको सिक्स स्पोक की इसमें ग्रिल आपको मिल जाती है बड़ी सी, जो कि काफ़ी सही है। उसमें फ्रंट कैमरा मिलता है। हेडलैम्प्स की बात करें तो आपको डुअल बैरल हेडलैम्प्स मिलते हैं, इसमें एक यूनिटी लाइन क्रोम का ऊपर से आता है। और आपके डिटेल में अगर हेडलैम्प्स की बात करता हूँ तो आपको एक प्रोजेक्टर मिल जाता है और हाई बीम आपको इसमें हेलोजन मिलती है। उसका नीचे बात करते हैं आपको फॉग लैम्प की, तो आपको एलईडी फॉग लैम्प मिलता है प्रोजेक्टर के साथ विथ इसका एक्सटिंग डीआरएल, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। नीचे की बात करें तो आपको स्कफ प्लेट, स्किड प्लेट, आप जो भी कह लो वो मिलती है सिल्वर फिनिश में, और ये एक अच्छा एडिशन है इस गाड़ी को दिया गया है। और एक कलर ग्रीन कलर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, हल्का सा केमो वाली फीलिंग देता है। उसके बाद बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से बोनेट की, तो बहुत ही वाइड बोनेट है, तो आपको अलग से इसका एक स्टैंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। उसका साइड प्रोफाइल की ओवरऑल बात करें तो गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है in terms of size. Length में एक्सयूवी से थोड़ी सी छोटी है, बट अगर आप फॉर्च्यूनर के बगल भी खड़ी करते हो तो बराबर साइज़ दिखता है। टायर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आपको मैनुअल में 17 इंचेस दिखते हैं और सस्पेंशन ट्रैवल देखो भाई साहब इतना ज़्यादा आपको मिल जाता है। टायर प्रोफाइल की बात करें तो आपको इसमें 17 इंच के एक अलग डिज़ाइन के अलॉय भी मिलते हैं जो कि काफ़ी सटल हैं। बीच में महिंद्रा का लोगो इसमें भी आ जा, आ जाता है। बात करते हैं क्लैडिंग की, तो काफ़ी ज़्यादा नैरो रखी गई है। ओवरव्यू आपको काफ़ी ज़्यादा बड़े मिल जाते हैं इसमें, विथ आपको इंडिकेटर इसी में इंसर्टेड मिल जाएंगे। उसके बाद बात करते हैं आपको डोर हैंडल से क्रोमियम फिनिश मिला है। यहाँ आपको फुटस्टेप मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा एकदम मजबूत सा आपको दिखता है। तो महिंद्रा में आपको ये कमी कभी महसूस नहीं होती है, लोहा लाल गाड़ी रहती है इनकी। एक क्रोम स्ट्रिप जो है विंडो की तरफ पूरा एबीसी प्लेयर में कंटिन्यू होती है। उसके बाद डोर की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा हैवी डोर है और इंटीरियर्स का एक ग्लिम्स दिखाने की बात करता हूँ आपको तो काफ़ी ज़्यादा फीचर ऐड हो गए हैं। और जो मेन इस गाड़ी का थीम है वो मैं आपको बताता हूँ, जो इसका फोर बाई फोर और मैनुअल साथ ही आती है। उसका जो इसका थर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा आपको प्रॉपर लगेगा पहली वाली स्कॉर्पियो से। ऊपर की बात करें तो रूफ रेल्स आपको मिल जाती है विथ सन रूफ और वाइडेस्ट सन रूफ इस, इस सेगमेंट में इस गाड़ी का बोल रहे हैं। और जो आपको फोर स्पोक्स में इसका जो आपको रूफ पे डिज़ाइन आता है वो भी स्कॉर्पियो का एज अ सिग्नेचर कंटिन्यू हुआ है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है। उसके बाद बात करते हैं क्रोमियम की, तो काफ़ी ज़्यादा क्रोम एलिमेंट्स इसमें यूज़ हुए हैं। ए बी सी और डी पिलर में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा आपको जो स्कॉर्पियो पहले की थी उससे काफ़ी ज़्यादा कंटिन्यू करने की कोशिश की है। पीछे से आपको थोड़ा टॉल बॉय डिज़ाइन ये गाड़ी दिखेगी। टॉल बॉय डिज़ाइन क्या एसयूवी है, देखो आप थोड़ा सा एकदम ऑफ रोड वाले कंडीशन में गाड़ी खड़ी भी होकर रखी है। उसके बाद बात करते हैं पीछे से, तो आपको महिंद्रा का वापस से बटरफ्लाई का बड़ा सा लोगो आता है जो कि एक्स्ट्रा नहीं लगता है।
पीछे भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर आता है, ये आपको कैमरा मिल जाता है यहाँ पे। तो जो बेसिक फीचर्स हैं यहाँ पे आपको स्कॉर्पियो बड़ा सा लोगो SCORPIO N का मिल जाता है। ऊपर आपको यहाँ पे स्पॉइलर देखने को मिल जाएगा विद शार्क फिन एंटीना, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। यहाँ पे हाई माउंट स्टॉप लाइट आपको देखने को मिल जाएगी विद डिफॉगर, तो ये भी काफ़ी सही है। नीचे की बात करते हैं तो आपको जो इसमें लाइटें हैं, रिफ्लेक्टर्स हैं, आपको नीचे मिल जाते हैं, या तो आपके जो रिवर्स लाइट आपको इसमें नीचे मिल जाती है। और बात करते हैं एग्जॉस्ट की, तो सिंगल एग्जॉस्ट इसमें आता है जो कि आपको आराम से अंडर बॉडी देख सकते हो। और स्टेपनी अभी आप कह लो स्पेयर व्हील भी आपको नीचे ही इंसर्ट होके मिल जाता है। ओवरऑल हाइट की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा हाइट है इस गाड़ी की। उसके बाद टेल लैम्प्स की बात करें तो फिर से सिग्नेचर वर्टिकल टेल लैम्प्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपको ये पीछे का इंडिकेटर भी सिक्वेंशियल मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है ये। और जो ओवरऑल डिज़ाइन है कार का वो मैं कहूँगा सब्जेक्टिव है कि कई को काफ़ी अच्छी लग रही है पीछे से, कई को ज़्यादा नहीं अच्छी लग रही है। आप बताओ कमेंट सेक्शन में आपको कैसी लग रही है। तो ओवरऑल जो पीछे का डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा टॉल दिखता है और गाड़ी थोड़ी सी नैरो दिखती है पीछे से। हो सकता है कई लोग कहें एक्सी नाइन्टी का एक कॉपी है, बट ठीक है, जैसा आपको कहना हो एक्सी नाइन्टी कॉपी काफ़ी ज़्यादा गाड़ी है। यहाँ शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाता है, इसका जिक्र मैं पहले भी कर चुका हूँ। और रूफ रेल्स में फंक्शनल आपको मिलती है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ओवरऑल अगर मैं साइड प्रोफाइल की बात बताऊँ तो साइड प्रोफाइल काफ़ी ज़्यादा ठीक लगती है। ये आपको फ्यूल का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से फ्यूल ओपन हो जाता है, यहाँ पर डीजल और बगल में आपको एड ब्लू का इसमें ऑप्शन मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी टू ओपन है, कन्वीनियंट है। उसके बाद पीछे अगर सस्पेंशन ट्रैवल की आप बात करते हो तो आप देखो ये गाड़ी थोड़ा सा ऊंच नीच में खड़ी है, तो आप ये जान लो कि इसके जो सस्पेंशन ट्रैवल है वो इतने ज़्यादा दे के रखा है कि आराम से ये होल्ड कर सकता है। एड्रेनॉक्स का आपको इसमें बैच मिल जाएगा, इससे आपको ये मालूम पड़ जाएगा हाँ गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स हैं इसमें Z8 top model में। उसके अंदर की अगर बात करते हैं तो इंटीरियर से दरवाज़ा जब आप खोलते हो तो थोड़ा सा भारी दरवाज़ा है। नॉर्मल स्कॉर्पियो में क्या है कि थोड़ा सा हल्का दरवाज़ा आता था। उसके बाद बात करते हैं फीचर्स की। दरवाज़ा खोलते ही आपको ब्लैक और ब्राउन में आपको इंटीरियर मिल जाएगा। पावर विंडो का पूरे कंट्रोल राइट में आपको मिल जाएंगे और ये काफ़ी ज़्यादा चौड़ा है। और एक बात मैं आपको इसमें बताना चाहूँगा कि सोनी के जो ट्वेल्व स्पीकर्स हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे Z8 top luxury pack में। और बात करते हैं इसके जो पेडल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा एकदम आपको सटल दिखेंगे और डेड पेडल की भी अरेंजमेंट यहाँ पे दे के रखी है। ओवरऑल इंटीरियर में मेन बात अभी मैं आगे करने वाला हूँ उसकी जो इसका मैनुअल गियर बॉक्स है, यहाँ आपको होल्डिंग के लिए ऑप्शन मिल जाता है जो फॉर्चूनर से इंस्पायर्ड है। आराम से आप अंदर आ सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। तो एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है। उसके बाद यहाँ से आप देख सकते हो कि सीट्स आराम से यहाँ पे पावर आपको इलेक्ट्रिक कंट्रोल्स मिलते हैं सीट को एडजस्ट करने के लिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा एडिशन है। अंदर आते ही आपको वेलकम एक एनिमेशन देखने को मिलता है, इसमें आपको SCORPIO N आपके आते हुए दिखती है।
तो गाइस अब गाड़ी के अंदर आ गए हैं, बाहर की आवाज़ बहुत ज़्यादा है और अब अगर अंदर आप सुनोगे तो बहुत अच्छा इंसुलेशन आपको देखने को मिल जाता है।
उसके बाद बात करूँ ओवरऑल इस गाड़ी की फील की, तो गाड़ी का फील काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये स्टीयरिंग आपको जो मिलता है वो आपको X U V seven double O वाला ही मिल जाता है। उसके बाद गेजेस आपको वही मिलते हैं जो आपको बाकी सारी वेरिएंट से मिलते हैं। यहाँ आपको आठ इंच का बड़ा सा आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। ये वैसे तो आपको फोर व्हील ड्राइव वाली गाड़ी ही ये है और छः सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स में आपको मिलता है। उसके बाद बात करते हैं ओवरऑल गाड़ी के डिज़ाइन का, तो डिज़ाइन आप बताओ कमेंट्स में आपको कैसा लगता है। मुझे तो फिलहाल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये। उसके बाद बात करते हैं इंटीरियर की, तो इंटीरियर में ऐसा अभी हमारे पास की नहीं है इसकी, बट आप देखोगे बेसिकली आपको सारे फीचर्स वो मिल जाते हैं जो आपको मेनली X U V seven double O में आते हैं। अगर आप वो उसके फीचर्स की बात करते हैं नॉन गिमिकी फीचर्स की। उसके बाद गियर का जो होल्ड है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बाकी जो ये ऐसे करके ये रिवर्स लगती है आगे जाके, तो ये भी ठीक है। सिक्स और सिक्स और सिक्स गियर और एक रिवर्स इसमें मिलता है आपको। उसका डुअल जोन आपको क्लाइमेट कंट्रोल एसी आपको मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और बात करते हैं आपको हैंड ब्रेक के स्टाइलिंग की, तो आपको कन्वेंशनल हैंड ब्रेक मिलती है। सीट और कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा है। सबसे पहली बात, आप काफ़ी ज़्यादा ऊंचा बैठते हो इस गाड़ी में, तो वो एक काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग एलिमेंट है। तो वैसे तो स्कॉर्पियो मैंने कवर करके रखी है पहले से, बट ये ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक वर्जन नहीं है और ये फोर बाई फोर वर्जन है जो मैंने कभी चैनल पे कवर नहीं की है। फोर बाई फोर सिस्टम इसका ऐसा है कि ये आपको लेवलर मिल जाता है, इससे आप गेजेस को कंट्रोल कर सकते हो और आप टेरेन मोड सेट कर सकते हो। इसे चार टेरेन मोड आता है इसमें। इसमें स्नो है, मड है और सैंड एरिया है और थोड़ा सा माउंटेन एरिया है। इसमें आपको सेफ्टी फीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं। पैसेंजर एयरबैग ऑन ऑफ करने का ऑप्शन भी आता है। अगर आपको स्कॉर्पियो का पहले से वॉक अराउंड देखना है तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी राइट साइड में। उसके बाद बात करते हैं स्टोरेज स्पेस की, तो आपका कप होल्डर आपको मिल जाता है और ये भी आपका ओपन हो जाता है। इसमें थोड़ी अच्छी खासी स्पेस आपको मिल जाती है। आर्मरेस्ट की बात करें तो एकदम सही पोजीशन पे अगर आप आराम से भी ड्राइव कर रहे हो तो यहाँ पे आराम से आपका हाथ भी पहुँच जाएगा और कोई दिक्कत ऐसा नहीं होने वाली है। बात करते हैं ग्लव बॉक्स के साइज़ की, तो जो पुरानी स्कॉर्पियो थी उससे काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा बड़ा साइज़ है और यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। SCORPIO N की आपको इसमें ब्रांडिंग देखने काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगी, जिससे ये मालूम पड़ जाए आपको कि SCORPIO N ही आप चला रहे हो। बाकी सारे फीचर्स तो वही वाले हैं जो बाकी वीडियोस मैंने कवर करके रखे हैं, तो ऐसा कुछ नया तो नहीं हो पाएगा इसमें। हाँ, ये सनरूफ आप, आपको मैनुअल खोलना रहता है, ये ऐसे नहीं खुलती है। ओवरऑल यही था SCORPIO N के डीजल मैनुअल के बात की, यही सब बातचीत थी कि एक्सटीरियर से तो ऐसा कोई अलग आपको नहीं दिखती है और बाकी सब तो सेमी कंट्रोल है। अब क्या ही चलती है वो तो किसी और वीडियो में कवर कभी और करूंगा। बाकी यही था इस वीडियो में। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ कि नेक्स्ट कार आपको कौन सी देखनी है चैनल पे। So thanks for watching this video.